Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का पहला चैप्टर, जिसका नाम है दोस्तों historiography development in the West. Finally जो चीज का आप लोग को इंतजार था काफी दिनों से, वो हम पूरा करने के लिए लेकर आ गए हैं आपके सामने हमारे 10th standard के लिए पहला lecture of the subject social study. और आज हम हिस्ट्री पढ़ने वाले हैं, ठीक है। धीरे धीरे जो आपको ज्योग्राफी एंड जो बाकी सब्जेक्ट्स है वो भी देखने मिल जाएंगे, और इसके अलावा जो, जो अदर्स स्टैंडर्ड के बच्चे हैं उनके लिए तो हम डाल ही रहे हैं, तो आप कंटिन्यूअस देख सकते हो हमारे वीडियो सेक्शन को चेक करते रहना कंटिन्यूअसली डे टू डे, ताकि आपको पता चलता रहेगा कि हम हर दिन कौन कौन से वीडियोस अपलोड करते हैं। डे टू डे हम लोग लगभग 4 टू 5 वीडियोस इजीली अपलोड कर लेते हैं एक दिन में, तो आपको बस हमारे प्लेलिस्ट और वीडियो सेक्शन को जरूर से चेक करना होगा। और साइंस और मैथ्स का तो कंप्लीट एंटायर सिलेबस हमने कंप्लीट करके रखा हुआ है आपके maharashtra board के हिसाब से, तो प्लीज जाइए विजिट कीजिए और जो भी चैप्टर पसंद आए, जो भी लेक्चर पसंद आए जरूर से दीजिएगा प्यार आपका बहुत अच्छे से, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों सेकंड चैनल भी है हमारा, इसके अलावा अगर बात करूं मैं तो जे आर टॉक्स नाम है उसका, तो उसको भी अगर आप देखना चाहते हो तो जरूर से जाइएगा। और उसमें हम लोग आपके लिए करियर गाइडेंस के और बहुत सारे डे टू डे जो इन्फॉर्मेशन होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उसको जाइए विजिट कीजिए। चैनल को अगर पसंद आएगा तो सब्सक्राइब भी कर देना, और इन केस अगर आपने हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो जरूर से फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के इस पर्टिकुलर चैप्टर की, जिसका नाम है डेवलपमेंट इन द वेस्ट। देखो Historiography जो है ना, नॉर्मली बहुत सारे जो हिस्टोरियंस थे वो क्या करते थे, अलग अलग जो सोर्सेस होते थे हिस्ट्री के, हिस्ट्री के रिगार्डिंग अलग अलग बहुत सारे जो सोर्सेस होते थे उसको एक तरीके से नैरेशन फॉर्म में लिखते थे। क्योंकि नॉर्मली अगर आप बात करोगे अगर, तो अगर एक बुक है, एग्जाम्पल के तौर पर बात करो, एक बुक है, वो बुक को अगर कोई लिखता है तो वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू लिखेगा, यानी कि देखा जाए तो अगर बहुत सारे हिस्टोरियंस हैं तो वो अलग-अलग तरीके से लिखेंगे। तो हिस्ट्री में जितनी भी घटनाएं हुई हैं उसको आधार बना के लोग नैरेशन के हिसाब से, यानी एक स्टोरी मोड के हिसाब से लोगों ने हिस्ट्री लिखना शुरू कर दिया, और वही चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, Historiography बोलते हैं। और ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे पढ़ेंगे, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो बेसिकली जो हिस्टोरिकल रिसर्च था, यहाँ पे अगर मैं बात करूं उनकी स्टडीज थी, तो ये सब चीज लोग करते थे जिसके हेल्प से एक तरीके से हमें समझ में आता था कि यार ये जो पास्ट हो रहा है, जितनी भी चीजें पास्ट में हुई है, जो हिस्ट्री में हुई है, उनका एक सीक्वेंस क्या है, एक यहाँ पे एक लाइन बाय लाइन जैसे हम लोग बताते हैं, ऐसा अचानक से नहीं बोल सकता ना कि मुगल्स आए थे। अब आपको यह भी जानना पड़ेगा कि मुगल्स के पहले क्या हुआ था, अरब्स आए थे, फिर बात करेंगे शिवाजी महाराज थे, शिवाजी महाराज के टाइम क्या हुआ, तो ये सब चीज हम लोग एक सीक्वेंस में पढ़ते हैं, यानी 1900 सेंचुरी में क्या हुआ, 2000 में क्या हुआ, या फिर उसके पहले की बात करें तो 1000 सेंचुरी में क्या हुआ रहेगा, 1500 में क्या हुआ रहेगा, 1800 में क्या हुआ रहेगा, तो ऐसे सीक्वेंस में पढ़ते आते तो ये सब चीज भी Historiography में इंक्लूड किया जाता है। और इसमें अगर बात करें तो फिजिकल और नेचुरल प्रोसेस एक तरीके से तरीके से बोल सकते हैं। तो ऐसा कोई भी एक, एक साइंटिफिक तरीका तो नहीं है ना। नॉर्मली अगर मैं बात करूं कि चलो यार हिस्ट्री में ये चीज हुआ था, फॉर एग्जांपल शिवाजी महाराज का जो शासक था वो टाइम पे लगभग आपको पता है लगभग सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास, ठीक है ना, फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास जो शिवाजी महाराज का जो टाइम था, क्या वो सही में था? अगर फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे एक सवाल पूछूं, चलो एक टाइम पे कोई बोलेगा आके कि यार मैं नहीं मानता कि शिवाजी महाराज आके गए थे, कैसे नहीं मानेगा भाई, कैसे नहीं मानेगा? हम लोग बोलते हैं ना कैसे नहीं मानेगा, क्योंकि यार उसके पीछे बहुत सारे सबूत है। तो यानी कि अगर हम बात करें तो हम किसके ऊपर बात करते हैं, हम सोर्सेस के ऊपर बात करते हैं। यानी कि अगर हमारे पास सबूत मिला हुआ है तभी तो हम लोग बोल रहे हैं ना कि शिवाजी महाराज थे, हमें हमारे पास सबूत है तभी तो हम लोग बोलते हैं ना मुगल्स लोग आके गए थे, लूट के गए हमारे इंडिया को, वो आके गए रह के गए, करेक्ट है, अंग्रेज लोग आके लूट के गए। तो ये सब चीज हमारे पास सबूत है। हम, हम, हम कोई लैबोरेटरी में जाके एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते ना इसके ऊपर कि यार वाकई में आए थे क्या, चलो एक्सपेरिमेंट करते हैं। जैसे एसिड एंड बेस का करते हैं तो लिटमस पेपर में जैसे एसिड डाला तो रेड हो गया और बेस रहेगा तो ब्लू हो जाएगा, तो हमें पता चल जाएगा एसिड है कि बेस है। वैसा कुछ कर सकते हैं क्या? नहीं। तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ऐसे सोर्सेस को इकट्ठे करने पड़ेंगे, बहुत सारे फैक्टर्स को देखने पड़ेंगे जिसमें हमारे Historiography का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। और इसके हिसाब से बात करें जो हिस्टोरिकल रिसर्च जो है ना, इसमें लैबोरेटरी में तो रिसर्च करना पॉसिबल है नहीं अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो। ये सब चीज जो है हम क्या कर सकते हैं, एक तरीके से फॉर्मुलेट कर सकते हैं उसको और रिलेट कर सकते हैं किससे, जो भी पास्ट में इवेंट्स हुए हैं उसके सोर्सेस के आधार पे, उसके नॉर्मली जो भी सीक्वेंस हुए हैं उसके आधार पे हम लोग ये कर सकते हैं। एंड इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो हमें जो है एक्सपर्ट की जरूरत पड़ेगी। एक्सपर्ट किसकी जरूरत पड़ेगी? फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कोई सोर्स मिला, फॉर एग्जाम्पल मुझे कोई भी सोर्स मिला, वो सोर्स कुछ भी हो सकता है, मटेरियल हो सकता है, हमने पढ़ा है, वो सोर्स कुछ भी हो सकता है, मटेरियल सोर्स हो सकता है, रिटर्न सोर्स हो सकता है, या फिर ओरल सोर्स हो सकता है, ठीक है, ये तीनों सोर्स हो सकता है। देखो समझने, समझने वाली बात है यहाँ पे। ये पहली बात तो मैं एक चीज बता दूं कि यार all the chapters of the history is boring, we know that, ये सबको पता है, आपको भी पढ़ा है, मैंने तो पढ़ लिया यार, मेरा तो चलो पढ़ाई खत्म हो गया, लेकिन आपको झेलना है तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना पड़ेगा, क्योंकि देखो धीरे धीरे हम लोग स्टोरी मोड में आपको बताने की कोशिश करेंगे ताकि आपको ईच एंड एवरी कंसेप्ट समझ में आ जाए। देखो कंसेप्ट समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके दिमाग में कंसेप्ट अगर छप गया है इस चैप्टर का, या फिर जो भी चैप्टर्स आप पढ़ते हो, जो भी स्टैंडर्ड का पढ़ते हो, कंसेप्ट एक बार समझ में आ जाता है तो वो चीज ईजी लगने लगता है। फिर जब आप उसको लर्न करोगे, बाय हार्ट करोगे तो ज्यादा ईजी पड़ता है। तो ये चीज ध्यान में रखना, और इसके साथ में आप अपना टेक्स्ट बुक भी खोल के रख सकते हो ताकि आप, आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। तो हम बात करते हैं सोर्सेस की। तो हमें कोई भी एक्सपर्ट की जरूरत है क्या? यस, ऑब्वियसली जरूरत है। क्यों? क्योंकि अगर मुझे कोई मटेरियल सोर्स मिलता है, लेट सपोज कोई एक बिल्डिंग है, या फिर चलो एक, एक फोर्ट है, किला, किला किसमें आ जाता है? मटेरियल सोर्स में आ जाता है ना, पढ़ा है फर्स्ट चैप्टर में, मतलब नाइन्थ के फर्स्ट चैप्टर में। तो यार जो किला है, फोर्ट है, क्या सबूत है कि ये किला जो है शिवाजी महाराज का था? ऐसा हम लोग बोलते हैं ना, जैसे कि गोंदाना फोर्ट था, ठीक है ना, तो वहां पे तानाजी मालुसरे जो सूबेदार थे वहां पे, ठीक है ना, उनके ब्रेवरी के वजह से वो हमारा जो फोर्ट था हमने कब्जा कर लिया वापस से, शिवाजी महाराज ने जीत लिया, ठीक है। क्या सबूत है? तो जो भी मटेरियल मिला होगा वहां पे, जो भी मटेरियल सोर्स मिला होगा, उसके ऊपर एक्सपर्ट्स ने जाके रिसर्च की होगी कि यार वाकई में ये जो किला है वो इतने साल पुराना है क्या। फॉर एग्जांपल मैं बोलूंगा कि ये जो किला था वो 500 साल पुराना था, लेकिन आज जो टेक्नोलॉजी है हमारे पास उससे हम लोग ये पता लगा सकते हैं ना कि कितने साल पुराना कोई भी ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, ये सभी पता है हम लोग को। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमें देखनी पड़ती है, बहुत सारी ऐसी चीजें जो हमें सोचनी पड़ती है। तो वो जो एक्सपर्ट्स है यहाँ पे, इसीलिए हम लोग को जरूरत है जो हमें मटेरियल रिटर्न जो भी चीज कागजात मिलेंगे या फिर कहीं पे लिखा हुआ चीज मिलेगा, तो क्या ये लिखावट सही है, क्या वो पर्टिकुलर तरीके का जो लिखा हुआ है, इसका फॉन्ट जो है, इसका जो डिजाइन है, इसका जो स्टाइल है लिखने का, वो क्या सही है, तो उसके लिए एक्सपर्ट्स की जरूरत पड़ती है, चाहे वो ओरल की बात हो, रिटर्न की बात हो, चाहे वो मटेरियल की बात हो। तो ये सभी चीज एग्जामिन किया जाता है एक्सपर्ट्स के अंडर में, एंड इसी के हिसाब से जो हिस्टोरियंस होते हैं उनको एक सोर्स मिलता है, एक नॉलेज मिलता है, एक इंफॉर्मेशन मिलता है, और वही इंफॉर्मेशन नॉलेज जो है वो हिस्ट्री के फॉर्म में हमें बताते हैं, ताकि जनरेशन बाय जनरेशन हिस्ट्री पता चल पाए। अब इमेजिन करो अगर हिस्टोरियन नहीं होते, फॉर एग्जाम्पल के तौर पर इन्होंने हिस्ट्री अगर नहीं लिखा होता, तो क्या हमें आज के दिन में, यानी कि जो 21वीं सदी की जो जनरेशन है, जो पीढ़ी है, हम जैसे पीढ़ी, आप जैसे जो पीढ़ी है, इनको पता चलता क्या हिस्ट्री में क्या हुआ था, कि हमको पता चलता क्या कि अंग्रेज लोग थे, हमको पता चलता क्या कि इतने सारे डायनेस्टी हुआ करते थे, हमारे चोला डायनेस्टी थे एंड बहुत सारे ऐसे डायनेस्टी जो थे हमारे राजा महाराजा पूरे हुआ करते थे और पूरा हिंदुस्तान हमारा इतना बड़ा था, पता चलता क्या? नहीं पता चलता। तो ये जो हिस्टोरियंस है इन्होंने ऐसे अलग अलग सोर्स, अलग अलग एक्सपर्ट्स की हेल्प से ये जो हिस्ट्री लिखना जो शुरू किया, इसके वजह से काफी ज्यादा हमें हेल्प मिला है, ठीक है। तो ये जो बहुत सारे डिसिप्लिन जो होते हैं इसमें बहुत सारे अलग अलग मेथड्स आ जाते हैं। तो हिस्टोरिकल जो रिसर्च जो उन्होंने किया था, ये जो हिस्टोरिकल जो रिसर्च उन्होंने किया था, ये बहुत सारे फील्ड इसके अंदर आ जाते हैं, क्योंकि हिस्टोरिकल रिसर्च करना एक छोटा सा काम नहीं, ये बहुत बड़ा काम है नॉर्मली अगर मैं बात करूं, और इसमें बहुत सारे फील्ड आ जाते हैं। सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि आर्कियोलॉजी क्या है, यानी कि एक पर्टिकुलर फील्ड होता है आर्कियोलॉजी, आपको पता होगा। यानी कि फॉर एग्जाम्पल मुझे एक मंदिर मिला, अब मैं मंदिर वो बोलूंगा कि ये पांच सौ साल पुराना मंदिर है, इसमें ये सब हुआ था, तो क्या उसका आर्किटेक्चर वैसा है कि यार वो जमाने में हो सकता था, क्योंकि आज के डेट में जो बिल्डिंग्स बनते हैं वो अलग तरीके से बनाए जाते थे, और जो पांच सौ साल पहले बनते होंगे वो अलग तरीके से बनाए जाते थे, उनके अंदर जो स्टोन्स यूज करते हैं वो अलग तरीके से बनाए जाते हैं। तो आर्कियोलॉजी के हिसाब से बात हो गई। तो जो एक्सपर्ट्स होते थे, जो एक तरीके से आप क्या बोलते हैं उसको, आर्किटेक्ट्स, आर्किटेक्चर ही समझ लो, तो आर्किटेक्ट्स जो होते हैं वो रिसर्च करते थे कि क्या ये आर्कियोलॉजिकल जो चीजें हैं वो सही है। फिर अगर मैं बात करूं इसका आर्किवल साइंस जो है क्या वो सही है। फिर अगर मैं बात करूं इसका मैन्युस्क्रिप्ट जो है, यानी कि आपको पता है मैन्युस्क्रिप्ट मिलते थे, तो क्या इसके पीछे जो मैन्युस्क्रिप्टोलॉजी है वो सही है, क्या इसके पीछे एपिग्राफी यानी कि जो स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन होता है, आपको पता है ना इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शंस का मतलब हमने बहुत बहुत बार आपको बताया हुआ है। इंस्क्रिप्शन यानी कि कुछ चीज लिखा हुआ है, जैसे कि कुछ मंदिर है उसके ऊपर लिखा हुआ है तो इंस्क्रिप्शंस बोलते हैं उसको, ठीक है। तो क्या ये चीज लिखा हुआ जो है वो सही है क्या, यानी जो लिखा हुआ है ये बाद में लिखा गया है कि वो जमाने से ही लिखा गया है, तो ये कौन बताएगा, एक्सपर्ट ही बताएगा ना वो सब फील्ड में। तो ये सब चीज, फिर लेटरिंग स्टाइल का एनालिसिस, यानी कि वो जो लेटर लिखा गया, फॉर एग्जांपल पुराने जमाने में तो लैंग्वेज मोस्टली अलग अलग तरीके से लिखते थे, एबीसीडी नहीं लिखा होता था, यानी जो आज के दिन हम लोग इंग्लिश में पढ़ते हैं वो सब नहीं लिखा होता था, वो अलग लैंग्वेज में, या तो उर्दू या तो पर्शियन या तो फिर अरब लैंग्वेज या फिर क्या बोलते हैं उसको संस्कृत लैंग्वेज, जो हमारी सबसे बड़ी संस्कृति थी पुराने जमाने में। तो ये सब चीज में लैंग्वेज में लिखा गया, तो क्या वो वर्ड्स को, लेटर्स को आइडेंटिफिकेशन करना और ये समझ पाना कि ये वाकई में लिखे गए थे उस जमाने में, तो ये सब चीज कौन करता है, एक्सपर्ट्स करते हैं। फिर लिंग्विस्टिक यानी कि क्या लैंग्वेज ये सही है, ये लैंग्वेज सही है जो लिखी गई थी पुराने जमाने में, ये सही है। फिर उसके न्यूमेस्टिक यानी कि जो कॉइन्स होते थे, कॉइन्स अगर कुछ मिले, मटेरियल सोर्स में आ गया ना कॉइन, तो क्या ये कॉइन्स जो है वही जमाने से बिलोंग करते हैं या फिर इस जमाने में बनाए गए हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज वो लोग कंसिडर करते हैं और देखते हैं, ठीक है ना, और उसके हिसाब से ही जो है वो सोर्स तैयार किया जाता है और ये जो Historiography है या फिर जो हिस्ट्री है वो लिखा जाता है। करेक्ट है दोस्तों, क्लियर है, समझ में आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहला जो टॉपिक आ गया, ये तो हमारा ओवरऑल एक तरीके से बोल सकते हो इंट्रोडक्शन था।
अभी आते हैं हम लोग रियल टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों ट्रेडिशन ऑफ Historiography. पहला टॉपिक हमारा आज का, आज का मतलब इस चैप्टर का एक्चुअल में जो टॉपिक है जो यहां से शुरुआत हो रही है, तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। और देखो यहाँ पे मैं आपको अगेन एक चीज बोल रहा हूँ, थोड़ा सा आपको पेशेंस लेवल की जरूरत है यहाँ पे, क्योंकि देखो ये चैप्टर जो है बहुत ही लेंथी है। पहली बात तो ये चैप्टर क्या ऑलमोस्ट हर चैप्टर लेंथी है, तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। और हम एक ही लेक्चर में पूरा चैप्टर कंप्लीट नहीं कर सकते, आप सभी को पता है। जो मेरा मेथड है पढ़ाने का वो हम डीप में घुसते हैं और हर एक हर एक चीज को एनालाइज करते हैं, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसे कि पहला लेक्चर आज तो हो सकता है तीन से चार लेक्चर लग जाए इस चैप्टर कंप्लीट करने में। छोटे छोटे लेक्चर्स बनाएंगे, बहुत बड़े भी नहीं बनाएंगे, मोस्टली बीस मिनट के आसपास बनाएंगे, ताकि आपको बोर भी ना हो और आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आपको बस सपोर्ट की जरूरत है और पेशेंस की जरूरत है। जिस प्रकार आपने साइंस एंड मैथ्स में हमें सपोर्ट किया है उसी प्रकार हिस्ट्री और बाकी सब्जेक्ट्स में भी कर दो, डेफिनेटली हम लोग बहुत आगे लेके जाएंगे आपको और हर नॉलेज आपका क्लियर करवा के लेंगे। तो चलो हेडिंग डाल देते हैं आज का। क्या बोला मैंने? ट्रेडिशन, ट्रेडिशन इन Historiography, ठीक है, Historiography. अब ये जो ट्रेडिशन है, अगर मैं इसकी बात करूं, ट्रेडिशन इन Historiography की अगर मैं बात करूं, तो इसमें नॉर्मली क्या पता है, वी हैव टू लर्न, क्या पढ़ना है हमें, बहुत सारी ऐसी चीजें जैसे कि रिसर्च मेथड जात, तो क्या क्या रिसर्च मेथड था, ये सब चीज की अगर बात हो गई तो बहुत सारे जो हिस्टोरिकल चीजें जो थी तो उसका एक सीक्वेंस में लिखा जाने लगा। जैसे मैंने आपको जिक्र किया कि अलग अलग आर्किटेक्चरल, फिर आर्किवल साइंस, फिर अगर मैं बात करूं मैनुस्क्रिप्टोलॉजी, फिर अगर मैं बात करूं, ऐसे बहुत सारी चीजें जो है वो हम लोग ने देखा। तो ये सब चीजों के आधार को लेके एंड एक सीक्वेंस बनाया गया, एंड वो सीक्वेंस के हिसाब से क्या लिखा गया दोस्तों, एक नैरेशन लिखा गया। नैरेशन मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो स्टोरी फॉर्म में लिखा गया, एंड वो स्टोरी किसका लिखा गया, हिस्ट्री का लिखा गया। तो हम लोग इन शॉर्ट एक डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं बोलूं, the writing of critical historical narrative. देखो मैं एक डेफिनेशन लिखता हूं, क्या बोल रहा हूं मैं, ये नोट नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हो। The writing of critical historical narrative, historical narrative, narrative is known as, is known as जो हमारा टॉपिक है, क्या नाम है, Historiography. यानी कि आपको कोई अगर पूछता है what do you mean by Historiography, तो आप क्या बोलोगे कि अगर मैं कोई भी क्रिटिकल हिस्टोरिकल नैरेटिव, यानी कि जो पुरानी गाथाएं हैं, जो पुरानी कहानियां हैं हिस्ट्री के आधार बना के, जैसे कोई भी एग्जांपल ले लो, मुगल्स ले लो, शिवाजी महाराज ले लो, या फिर जो भी घटनाएं हुई हैं उसको अगर कोई एक पर्टिकुलर रिटर्न लैंग्वेज में लिखता है और एक क्रिटिकल हिस्टोरिकल नैरेटिव के फॉर्म में लिखता है, तो वो चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, Historiography बोलेंगे। क्लियर है? एंड ये जो Historiography को जो भी लिखेगा उसको क्या नाम बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे हिस्टोरियन। सिंपल सी बात है। यानी कि अगर जो भी हिस्ट्री लिखता है, Historiography लिखता है, तो वो क्या कहलाएगा, हिस्टोरियन। जैसे कोई कविता लिखता है तो उसको पोएट बोलते हैं, पोएम लिखने वाले को पोएट बोलते हैं, करेक्ट है। उसी प्रकार यहां पे जो हिस्ट्री लिखता है, Historiography लिखता है, उसको हिस्टोरियन कहा जाता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। लेकिन ये जो हिस्टोरियन होते हैं ना, ये जब हिस्ट्री लिखते हैं, यानी कि जब वो अपना क्रिटिकल हिस्टोरिकल नैरेटिव करते हैं, जब वो लिखते हैं, तो क्या वो हिस्ट्री में जितने भी चीजें हुए सब लिखते हैं क्या? नहीं, जितने भी चीजें हुए वो नहीं लिख पाएंगे। ऑब्वियसली आप अगर इमेजिन करो कि आपका एक लाइफ है, ठीक है ना, मैं इंसान हूं, आपका एक अपना लाइफ है, मेरा एक लाइफ है। अगर हम अपनी आत्मकथा लिखने की कोशिश करेंगे, ऑटोबायोग्राफी जिसको बोलते हैं ना, तो मैं अपने बारे में लिखना शुरू किया, तो क्या मुझे मेरे बारे में सब चीज पता है क्या? नहीं। अगर मैं बात करूं यार, हमने अगर फॉर एग्जांपल 70 ईयर्स एक ऑन एन एवरेज लाइफ होती है इंसान की, 70 साल अगर मैं जीता हूं, फॉर एग्जांपल आज मेरी उम्र 25 साल है और मैं लगभग 35 ईयर्स, सॉरी कितना ज़्यादा कम बोल दिया क्या, 55 ईयर्स, ठीक है, ठीक है, लगभग और 45 ईयर्स अगर मैं जीता हूं, 70 साल का अगर मैं टोटल मिला के जीता हूं, तो क्या 70 साल मतलब पहले साल से लेकर 70 साल के उम्र तक जो भी मैंने काम किए हैं, जो भी चीज मेरे लाइफ में हुए, वो सब चीज मैं लिख पाऊंगा क्या? बिल्कुल नहीं लिख पाऊंगा। तो it is not practically possible to write everything which had happened in in the past, which had happened in the past. Past में जो भी चीज हुआ है दोस्तों, उसको हम लोग हर चीज को नहीं लिख पाते। सेम हिस्टोरियंस का भी था, जितने भी पास्ट में इवेंट्स होते थे वो हर चीज नहीं लिखा, जो भी मेन हाईलाइट वाली जो चीजें होती थी, जो मेन मेन चीजें होती थी, वो क्या करते थे, उसको इंक्लूड करते थे। और वो भी किसके ऊपर डिपेंड करता था, उनका फ्रेमवर्क क्या था, उनका तरीका क्या था लिखने का। और एक और चीज जैसे मैं बताऊं कि हर एक हिस्टोरियन का अपना अपना तरीका होता था। जैसे कि अगर एक बुक अगर कंसीडर करें, लेट सपोज कि कोई एक बुक है, ठीक है ना, तो हर एक बुक जो है अलग अलग ऑथर्स होते होंगे। जैसे कि एक फिजिक्स का बुक है फॉर एग्जांपल, तो एक फिजिक्स का बुक जरूरी नहीं है ना किसी एक ही इंसान लिखेगा, हो सकता है कि वो जो फिजिक्स का बुक है वो बहुत सारे अलग अलग फिजिशियन लिखेंगे और हर एक फिजिशियन का जो तरीका होगा लिखने का वो अलग होगा। लेकिन इसका मतलब ये हो गया क्या कि फिजिक्स चेंज हो गया? नहीं, फिजिक्स वही है, यहाँ पे फिजिक्स यहाँ पे वही है, लेकिन तरीका अलग अलग है। सेम इसी प्रकार हिस्ट्री में भी हमारा यही चीज अप्लाई होता है, यानी कि जो तरीका है हिस्ट्री का वो अलग अलग हो सकता है, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, किसी ने कुछ ज्यादा बताया होगा उस टॉपिक के बारे में तो किसी ने उस टॉपिक के बारे में कम बताया होगा, लेकिन हिस्ट्री कभी भी चेंज नहीं होती है, वो वहीं की वहीं होती है। बस ये यहां पे हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आपको समझ में आया होगा। तो जो भी उनका कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क होता था उसके हिसाब से वो लोग वर्क करते थे एंड उसके हिसाब से जो हिस्ट्री है वो लिखा जाता था। करेक्ट है? फिर जो ट्रेडिशन था, ठीक है ना, जो जो ये हिस्ट्री राइटिंग का, जो हिस्ट्री नैरेटिव का जो ट्रेडिशन था, एक तरीके से क्या हो गया, परंपरा बन गया और उसके हिसाब से Historiography ले लिया गया। और जितने भी एंशिएंट स्टोरीज होती थी, पुराने जमाने में जो भी घटनाएं होती थी, उसको एक आधार मान के, एक स्टोरी के फॉर्म में आधार मान के हिस्ट्री को लिखा जाता था, ठीक है। और इसका मतलब यह नहीं था कि ऐसे बहुत सारी एंशिएंट जो पीपल थे वो टाइम पे, तो लोगों को पता नहीं चलता था, ठीक है ना, लोगों को पता ही नहीं था कि यार ये सब चीज भी हमारे हुई है, मतलब पुराने जमाने में। तो ये सब चीज को लाया किसने लाया यहाँ पे, जो हिस्टोरियंस है उसको उसने सामने लाया और धीरे धीरे आम जनता को भी ये सब चीज के बारे में पता चला, ठीक है ना। जो एंशिएंट कम्युनिटीज थी, हमें पता ही नहीं था ना कि एंशिएंट में ऐसा होता था, हमारे पूर्वज कैसे होते थे, ये सब चीज हमें किसने बताया, हिस्टोरियन नहीं बताया। तो इमेजिन करो अगर हिस्टोरियन नहीं होते तो ये सब चीज भी हमें पता नहीं चलता। तो that's why historian plays a very important role in the development of human mankind, ठीक है ना, डेवलपमेंट, क्योंकि देखो हम डेवलप तो कर रहे हैं लेकिन हमारे जो पुरानी जो चीजें हैं उसके आधार मान के, उसके हिसाब से हम लोग कंसीडर कर रहे हैं ना कि यार हम एक जमाने में कैसे हुआ करते थे और आज देखो कितना डेवलपमेंट हमारे अंदर आ गया है, कितने पावरफुल हम बन गए। इंडिया एक टाइम पे हमारे जो अंग्रेज थे और बहुत सारे जो लोग आए थे अरब्स के, मुगल्स के, वो हमारे इंडिया को लूट लूट के चले गए और हम इंडिया बेचारे बहुत गरीब हो गए थे, इकोनॉमिक पावर में बहुत कम हो गए थे। और आज देखो कहीं ना कहीं हम फिर से बाउंस बैक कर रहे हैं, हम डेवलप कर रहे हैं और आज हमारा गिनती वर्ल्ड में आता है, ठीक है ना। इवन बहुत सारी कंट्रीज के बीच में हम पावरफुल एकदम स्टैंड स्टॉल है, यानी कि एक, एक तरीके से एकदम अच्छे से खड़े हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ भी अगर देखा जाए तो ये बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट सोर्स माना जाता है। और ये जो हिस्ट्री है इसमें बहुत सारी चीज़ आती है, इवन पेंटिंग्स आ जाती है। पुराने जमाने में चित्रकार जो होते थे, अब ये चित्रकार जो थे वो कहीं ना कहीं एक सोर्स से लाते थे। अब फॉर एग्जाम्पल शिवाजी महाराज कैसे दिखते थे, तो उनको किसी ने देखा होगा, उनकी उनकी पेंटिंग बनाई, क्योंकि फोटोग्राफ्स तो होते नहीं थे ना, कैमरा होते नहीं थे वो टाइम पे। तो शिवाजी महाराज को किसी ने देखा होगा तो उनकी किसी ने तस्वीर बनाई होगी, वो तस्वीर को किसी ने देखा होगा तो उसने किसी को बनाई होगी। तो ऐसे जनरेशन बाय जनरेशन, पीढ़ी दर पीढ़ी चलता गया। और आज के डेट में हमारे पास जो भी तस्वीर है शिवाजी महाराज की वो रियल है कहीं ना कहीं, ठीक है ना। उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है। कैसे, मैं आपको एक चीज बताता हूं एग्जांपल के तौर पे, ठीक है ना, कि सबसे पहले जो पेंटिंग बनाई होगी किसी इंसान ने वो एकदम ओरिजिनल होगी। अब वो पेंटिंग को देख के किसी ने बनाई होगी तो थोड़ा चेंज हुआ होगा, फिर वो पेंटिंग को देख के किसी ने बनाई होगी तो थोड़ा बहुत चेंज हुआ होगा। तो इस प्रकार जो है वो थोड़ा बहुत चेंजेस होता गया, ठीक है ना। और पुरानी जो तस्वीर थी वो धीरे धीरे खराब होती गई, ब्लर होती गई, ठीक है ना। क्योंकि सवाल ये भी उठता है ना कि यार पुरानी तस्वीर को ही यूज कर ले, क्यों नया बनाने का। लेकिन नया बनाना दस्तूर है हमारे, मतलब जो हमारा कल्चर है वो हमारा दस्तूर है ना, हम तो बनाएंगे ना नई नई चीजें। तो वो सब चीज होने के कारण कुछ ना कुछ चेंजेस होने लगे। तो ऐसे बहुत सारी चीजें जो है वो होती थी। मैं सिर्फ शिवाजी महाराज के बारे में नहीं बोलूंगा, ऐसे बहुत सारी चीजों के बारे में बोलूंगा, लेकिन कहीं ना कहीं ओरिजिनल तस्वीर आप देखोगे, यानी जो पेंटिंग देखोगे, तो इससे ये पता चलता है कि यार हमारी हिस्ट्री में वो टाइम पे पेंटर्स भी हुआ करते थे, जो पेंटिंग्स करते थे, कुछ स्टोरी टेलिंग्स करते थे, स्टोरी बनाते थे एंड कुछ स्क्रिप्ट लिखते थे। ऐसे बहुत सारी चीजें जो है वो होती, होती थी और उसी के हिसाब से हमारा पूरा हिस्टोरियोग्राफी बना गया। और मॉडर्नाइजेशन जब आने लगा धीरे धीरे, तो उसमें मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी का एक बहुत बड़ा रोल आ गया ये समझने के लिए कि हमारा हिस्ट्री आगे जाके कैसा होने वाला है, ठीक है। मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी, ठीक है ना, ग्राफी क्लियर है। अब एक last but not the least एक और टॉपिक हमें पढ़ना है दोस्तों, जिसका नाम है मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी। इसको भी हम लोग देख लेते हैं और हमारा आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये अच्छे से समझ में आ रहा है। बहुत ही सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं, आम भाषा में जैसे हम बात कर रहे हैं वैसे हम एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो हेल्प करेगा। तो सबसे पहले ये जो मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी है उसके बहुत सारी विशेषताएं होती है, यानी गुण होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? तो सबसे पहला जो मेथड है यहां पे वो है दोस्तों, it is based upon the scientific principles. यानी कि जो भी मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफिक हुआ है, मॉडर्न में जो भी हिस्टोरियोग्राफी लिखा गया है, हिस्ट्री लिखा गया है, ये ऑब्वियसली किसके ऊपर डिपेंड करेगा? साइंटिफिक प्रिंसिपल्स के ऊपर, सिद्धांतों के ऊपर। क्या करेगा एक तरीके से पी एल ई ना, प्रिंसिपल, ठीक है। प्रिंसिपल्स का हमेशा मेरे को कंफ्यूजन होता है स्पेलिंग में, या आप लोग के साथ भी होता होगा। पी ए एल जो प्रिंसिपल होता है वो आपके स्कूल कॉलेज में जो टीचर होते हैं ना, हेडमास्टर, वो प्रिंसिपल होते हैं। ये प्रिंसिपल अलग है, ठीक है, ये याद, याद रखना, ठीक है। तो साइंटिफिक प्रिंसिपल यानी कि जो सिद्धांत होती है उसके हिसाब से मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी का निर्माण किया था। तो साइंटिफिक यानी कि बहुत सारी डिस्कवरीज हुई, मॉडर्नाइजेशन आया, टेक्नोलॉजीज आई, तो ये सब किसने किया था? साइंटिस्ट लोग ने किया था। That's why it is considered as the मॉडर्न Historiography में साइंटिफिक प्रिंसिपल्स का एक बहुत बड़ा रोल है। सेकंड अगर कैरेक्टरिस्टिक की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन ये भी आता है, यहाँ बहुत सारे ऐसी चीजें आ जाती है नॉर्मली अगर हम बात करें कि जो हमारे एंशिएंट्स जो पूर्वज थे यहाँ पे, अगर बहुत सारे पूर्वज की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होने लगा, एक पर्टिकुलर इंटरफेरेंस होने लगा यहाँ पे कि हमारा जो कर्म है वो हमारे मेहनत के हिसाब से होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लोग एक डायलॉग बोलते हैं ना कि हम जो भी काम करेंगे उससे हमें हमारा क्या मिलेगा, फल मिलेगा। जैसे हम लोग बोलते हैं ना, उ-, अ, आप काम करते जाओ आपको फल मिलेगा, तो सेम उसी प्रकार से यहाँ पे जो भी हिस्ट्री में हुआ था, नॉर्मली जो भी इंसान जिस तरीके का काम करता था उसके हिसाब से उसकी डीड्स यानी कर्म जो बोलते हैं हम लोग कर्म, तो उसका कर्म वगैरह जो है वो उसके साथ ही ज्वाइंटेड यहाँ पे था, ठीक है ना। तो जो भी एंशिएंट टाइम्स में हुआ था वो टाइम पे सब जिक्र किया हुआ है यहाँ पे। फिर अगर हम बात करें कि, अ, बहुत सारे ऐसी जो एविडेंस है जो हमें सबूत मिले हैं बहुत सारे, वो हमें बताती है कि यार रियल में कि ये सब चीज़ जो लोग करते थे वो रियल है कहीं ना कहीं, और उसको आज भी इंक्लूड किया गया है और इसके पीछे बहुत सारे एविडेंस भी मिले, ठीक है। तो जो भी सवाल के जो जवाब थे कहीं ना कहीं आज भी एविडेंस के फॉर्म में हमारे पास मौजूद है, इसीलिए हम जो हमारे हिस्ट्री है उसके ऊपर विश्वास रखते हैं। आप भले जो भी हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो क्या आपको शक है क्या कि ये सब चीज़ हुआ था, कहीं शक है क्या? नहीं, ये चीज एकदम श्योर शॉट एविडेंस के साथ प्रूफ किया गया है, दैट्स वाई तो आपको इंक्लूड किया है ना आपके सिलेबस के अंदर, तभी तो आप ये चीज पढ़ रहे हो। तो ये भी चीज आपको ध्यान में देने वाली बात है। फिर अगर हम बात करें जो हिस्ट्री है वो भी एक चीज और बताते हैं, it present the graph of mankind journey, यानी हमारे जो मैनकाइंड है यानी कि जो हमारा, अ, ह्यूमैनिटी है, ठीक है ना, इंसानियत जिसको बोलते हैं हिंदी में, तो इंसानियत का जो जर्नी है ना ये हमारे पुराने पिछले कर्मों के हिसाब से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। यानी कि पहले के जमाने लोग क्या करते थे, अलग-अलग चीजें करते थे, आज क्या कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कर्मों के हिसाब से हमारे हिस्ट्री को भी लिखी गई है। And last but not the least यहाँ पे यह भी कहा गया है कि जो मॉडर्न Historiography है ये हमारे एक तरीके से रूट्स बताता है, इंसानियत के रूट्स, जड़ जिसको बोलते हैं, तो जड़ के बारे में बताता है, रूट्स के बारे में बताता है, और ये भी बताता है कि इंसान का गुण कैसा है, उसके व्यवहार कैसा है, उसका एक दूसरे से कैसा बातचीत है, कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा, ये सभी चीज बताता है। और ये भी चीज बताता है कि इसका रूट यानी कि जो हमारा मॉडर्न का Historiography है या फिर इंसानियत का जो रूट है कहीं ना कहीं ग्रीक से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। ग्रीक क्या है आपको पता है, ग्रीस एक कंट्री है, तो ग्रीक लैंग्वेज होता है, तो ये ग्रीक, अ, हिस्टोरिकल राइटिंग से जुड़ा हुआ है, जिसमें हिस्ट्री को ना बहुत ज्यादा एक, अ, मान्यता मिली है, और हिस्ट्री जो है वो एक ग्रीक टर्म है। हिस्ट्री जो है ये एक ग्रीक टर्म है, जैसे कि हम लोग कुछ टर्म बोलते हैं ना, जैसे नामकरण हुआ है, अब मेरा नाम राहुल है तो किसी ने तो रखा है तो ये हिंदी नाम है ना, फॉरेन में जाओगे तो राहुल नाम होता नहीं है नॉर्मली तौर पे। तो वैसे ही ये जो हिस्ट्री जो नाम आया वो कहां से आया, ग्रीक लैंग्वेज से आया, ये चीज आपको याद रखना है। ये कोई इंडियन लैंग्वेज नहीं है, ये ग्रीक, ग्रीस जो लैंग्वेज, ग्रीस जो कंट्री है, ग्रीक से आया है। यहाँ पे हिस्ट्री जो वर्ड है यहाँ से आया है। और यहाँ पे, अ, हीरोडोटस जो कि एक बहुत बड़े ग्रेट हिस्टोरियन रहे हैं, ठीक है ना, नाम लिख देता हूं उनका, हीरोडोटस, इन्होंने यहाँ पे इसका नामकरण किया था, हीरोडोटस। ये सब छोटी-छोटी चीजें हैं आपको याद रखनी है, दैट्स वाई मैं कभी-कभी लिखा देता हूं, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हैं। तो एक बहुत ही महान हिस्टोरियन थे, ठीक है ना, पांचवी सदी में, यानी फिफ्थ सेंचुरी बीसी ही, बहुत पुरानी बात है यार, पांचवी सदी में उन्होंने ये नामकरण किया हिस्ट्री, यानी कि जो भी पास्ट इवेंट होते हैं उसका ये सब चीज किया। और उन्होंने अपना पहला बुक भी लिखा था द हिस्टोरीज, ठीक है ना, ये जो हीरोडोटस थे उन्होंने अपना पहले बुक का नाम लिखा था द हिस्टोरीज।
ठीक है, इसी में उन्होंने बहुत सारी चीजें जो फिफ्थ से फिफ्थ सेंचुरी के आसपास जो घटनाएं हुई होगी, जो हिस्ट्री हुई होगी, वो उसमें ये बुक में उन्होंने लिखा था। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, करेक्ट है। अब यहाँ पे एक चीज तो आपने समझ लिया कि Historiography क्या होता है, बेसिक चीज क्या होता है, कैसे रिसर्च के, रिसर्च के वजह से, कुछ एविडेंस के वजह से हमने हिस्ट्री लिखा, मॉडर्न Historiography क्या होता है, ये सभी चीज मैंने बता दिया। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे क्योंकि चैप्टर भी बहुत बड़ा है, धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो अगला लेक्चर जल्द से जल्द लेके आऊंगा, लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम लोग और भी ज्यादा बात करेंगे कि कैसे डेवलपमेंट हुआ हिस्ट्री में, कैसे डेवलपमेंट हुआ, लोग कैसे आगे बढ़े, एंड बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको एक्सप्लेन करूंगा, आपको मजा आने वाला है। तो बस आप बने रहिए हमारे साथ। तो इसी के साथ आज का मैं वीडियो समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि जो हम प्रयत्न कर रहे हैं आपके लिए, भले ही मेरा सब्जेक्ट नहीं है हिस्ट्री, ठीक है, बट फिर भी आप लोग के रिक्वेस्ट के कारण, आप लोग के सजेशंस के कारण यहाँ पे मैं बना रहा हूँ दोस्तों, तो प्लीज सपोर्ट कर देना अच्छे से। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जरूर से अच्छा लगा होगा एंड कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आज सीख के जाओगे आप लोग। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्द लेकर आऊंगा अगला लेक्चर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना, और अपनी राय और सजेशन जो भी होगा, जेन्युइन सजेशन दोस्तों देना, जो भी आप कहना चाहते हो प्लीज कह देना कमेंट बॉक्स में। और अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, पहली बार हिस्ट्री भी स्टार्ट किया है टेंथ के लिए, तो फटाफट से शेयर कर देना, जितने भी आपके फ्रेंड्स होंगे, रिलेटिव्स होंगे, उनको शेयर कर देना और उनको भी बोलना आगे शेयर करो, सो that ये ज्यादा से ज्यादा फैलेगा, ठीक है, हमारे पूरे महाराष्ट्र में फैला देना है, ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.